हेलो एंड नमस्कार साथियों, jeet classes के इस ऑनलाइन और निःशुल्क प्लेटफॉर्म में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पिछली क्लास में हमने घात और घातांक से संबंधित प्रश्नों को सरल किया और उससे संबंधित एग्जाम्पल को भी सरल किया। वो वाले सारे क्वेश्चन क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी की बुक से थे। आज मैं एक नई पीडीएफ लेकर आया हूँ, वो क्लास एट्थ का घात और घातांक चैप्टर है और चैप्टर नंबर बारह ऊपर आपको अच्छी तरह से नजर आ रहा होगा। यानी सेवन्थ और एट्थ में ही घात और घातांक का चैप्टर है, बाकी सिक्स से लेकर टेंथ तक घात और घातांक का कोई चैप्टर नहीं है। नाइन्थ में थोड़ा सा रोल है, मैं आज की क्लास में आपके सामने दिखा दूंगा। घात और घातांक में क्लास एट्थ के सवाल किस टाइप के है, यानी सेवन्थ वाले क्वेश्चनों से थोड़ा सा लेवल हाई है, और फिर मैं नाइन्थ वाले भी और हाई लेवल के सवाल करवा दूंगा। चलो आज की क्लास को बड़े ही रोचक और बेहतर ढंग से शुरू करते हैं। आइए, घात, घातांक और घात, वो सेम बात है, बेसिक चीजें आप सबको पता है कि मैंने बताया ये आधार है, ये इसके ऊपर घात है, घातांक है, आधार है, ये चीजें सब आपको पता है। ऋणात्मक घातांकों की घात सबको पता है, ten raise to power two क्या होता है, हंड्रेड होता है, और ten raise to power minus one क्या होता है, ये भी सबको पता है कि ten raise to power minus one क्या होता है। एक नियम बताया, इसका मतलब होता है कि आधार के ऊपर कोई घात अगर माइनस में है तो उसे हम हर में शिफ्ट करते हैं और वो घात माइनस वाली प्लस में कन्वर्ट हो जाती है, यानी वन अपॉन टेन इसका आंसर आएगा। ये चीज है। बाकी देखो दे रखी है चीजें और भी, जैसे ten raise to power minus three है, अगर ten raise to power minus three है तो इसका मतलब है एक बट्टा ten raise to power three, यानी एक बट्टा टेन को कितने बार गुणा करना है, तीन बार गुणा करना है। यानी मैंने आपको एक चीज बताई कि अगर दस के ऊपर कितनी भी घात है तो अपन को एक लिख के उसके आगे जितनी घात है उतने शून्य लगा देते हैं। यानी दस के ऊपर तीन घात है, इसका मतलब एक लगा के इसके आगे तीन शून्य अपन प्रॉपर ढंग से लिख देंगे। चलो नेक्स्ट सवाल देखते हैं इसका। नेक्स्ट में क्या है, वो सेम बात है, पिछली कक्षा में पढ़ ली। Three raise to power zero, इसका मतलब एक होता है और एक को हम तीन बटा तीन भी लिख सकते हैं। कैसे? वो एक ऐसी लैंग्वेज होती है उस फॉर्म में लिखना पड़ता है। जैसे मैं कोई भी चीज़ है two raise to power zero, इसका मतलब एक होता है, तो वापिस इसी लैंग्वेज में टू बाई टू भी लिख सकता हूँ। टू से टू कैंसिल करने पर उसका मान क्या आएगा, एक आएगा। और भी चीजें बाकी सेम ही हैं। देखो कुछ आपको मैं दो चीजें बताता हूँ, एक तो व्युत्क्रम क्या होता है और गुणात्मक प्रतिलोम क्या होता है। व्युत्क्रम और गुणात्मक प्रतिलोम क्या दोनों सेम ही होते हैं या अलग अलग होते हैं? मैं आपका डाउट क्लियर कर देता हूं कि व्युत्क्रम, इनवर्स और गुणात्मक प्रतिलोम तीनों चीजें सेम होती है। व्युत्क्रम और गुणात्मक प्रतिलोम हिंदी के वर्ड है और इनवर्स इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन वर्जन है।
तो इसको कैसे सरल करते हैं, और इसके साथ मैं आपको एक योज्य प्रतिलोम वाला भी कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा। देखो सबसे पहली बात है कि व्युत्क्रम, गुणात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम और इसका इंग्लिश वर्जन भी हमने पढ़ लिया। अब देखो व्युत्क्रम का मतलब क्या होता है कि जैसे मैंने लिख दिया दो की घात माइनस एक, इसका मतलब होता है दो की घात एक बट्टा दो, यानी दो की घात माइनस एक का मतलब होता है एक बट्टा दो। और वैसे अगर मैं ऐसी चीज लिख दूं वन बाई टू, इसका आपको करना है व्युत्क्रम यानी गुणात्मक प्रतिलोम लेना, तो डायरेक्ट यही ध्यान रखना कि इसको उल्टा कर देना, जो अंश है उसको हर बना दो, जो हर है उसको अंश बना दो। यानी इसका उल्टा होता है, जैसे इस टाइप से लिखते हैं अपन माइनस वन पावर लिखते हैं, और इसका मतलब होता है ये वन पावर एक के ऊपर भी है और ये टू के ऊपर भी माइनस वन पावर है। अब नीचे वाले नंबर को ऊपर ले जाते हैं, ऊपर वाले नंबर को नीचे ले आते हैं, तो टू की पावर वन बटा वन की power one is equal to two बटा one is equal to two. या आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, यानी अगर गुणात्मक प्रतिलोम व्युत्क्रम की बात करें तो आपको अंश को हर बना देना, हर को अंश बना देना, बस यही काम ध्यान रखना। यानी इनवर्स की बात करें तो भी सेम है, इनवर्स क्लियर। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को लेंगे अपन, इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को लेंगे हम। देखो इधर दे रखा है ten raise to power minus five, कोई एक एग्जांपल ले लेते हैं, बाकी तो सारे सेम ही है। Ten raise to power minus five, ten raise to power minus five का मतलब होता है सबका गुणात्मक प्रतिलोम लिखना है। तो सबसे पहली कंडीशन है ten raise to power minus five, तो सबसे पहले तो इसको नॉर्मल फॉर्म में चेंज करो, यानी वन अपॉन टेन की पावर फाइव, क्लियर। नेक्स्ट देखो टेन की पावर फाइव का मतलब होता है वन के आगे five zero, one two three four और फाइव। अब इसका लेना है गुणात्मक प्रतिलोम, तो गुणात्मक प्रतिलोम मैंने क्या बताया कि भाई हर को अंश बना दो, अंश को हर बना दो, तो डायरेक्टली ऊपर लिख दो five zero upon one is equal to five zero डाल दो आगे, क्लियर। ये आंसर आएगा इस, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, जैसे five raise to power minus three same to same process है, और ten raise to power minus hundred ये भी करना आपको, ten raise to power minus का हंड्रेड, वही तरीका अपनाओ। सबसे पहले तो इसको क्या कर दो, इसके डिनोमिनेटर में भेज दो, हर में भेज दो ten raise to power hundred.
अब इसको वापस उल्टा कर दो, टेन की पावर हंड्रेड अपॉन वन। अब टेन को कितने बार लिखना है, हंड्रेड टाइम्स लिखना है, तो इसमें टाइम थोड़ा ज्यादा लगता है, तो आंसर आपको हमेशा इस फॉर्म में ही पूछेगा, आंसर हमेशा आपको इसी फॉर्म में पूछेगा, यानी ऑप्शन में यही ऑप्शन दे रखा होगा, इसका विस्तृत रूप आपको नहीं दे रखा होगा। एक है नेक्स्ट, घातांकों का उपयोग करते हुए निम्नलिखित को विस्तृत रूप में लिखो। यानी इसको क्या करना है, घातांकों का प्रयोग करके विस्तृत रूप में ले। जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, दस पच्चीस पॉइंट सिक्स थ्री। सबसे पहले आपका काम है कि घातांकों का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित को विस्तृत रूप में लिखना है, घात का प्रयोग करना। यह कैसे लिखा जाता है, तो इस टाइप के प्रश्नों में अपन विस्तारित रूप निम्न तरीके से लिखते हैं। कैसे, देखो पांच को आप दस से मल्टीप्लाई करा दो, टेन की पावर वन से, फिर प्लस करते रहो, इधर प्लस करते रहो, two into ten raise to power two plus zero into ten raise to power three plus one into ten raise to power four. और आगे जो नंबर लिखते हैं, यानी दशमलव के उधर वाले नंबरों को हम अपॉन में लिखते हैं और इधर वाले नंबरों को लिखने का सीक्वेंस इस टाइप की रहेगी। अब देखो सिक्स पहले है तो सिक्स अपॉन टेन लिख दो, थ्री बाद में है टू, टू डिजिट के बाद में तो थ्री अपॉन हंड्रेड लिख दो। ये इसका विस्तृत रूप हो गया। ठीक है, इस टाइप से आप आंसर दे सकते हो। नेक्स्ट देखो घातांक के नियम, जो पिछली क्लास में हमने बेहतर ढंग से तैयार कर लिए हैं। अब देखो सेवंथ क्लास में आप सीख चुके हैं, बिल्कुल ये स्पष्ट रूप से चीज नजर आ रही है। और घातांक रूप को सरल कीजिए, ये वाले मैं दो तीन एग्जाम्पल लेकर आपको बताता हूं। देखो यानी दे रखा पहला एग्जाम्पल माइनस टू की power minus three into minus two की power minus four, minus two की power minus three into minus two की पावर माइनस फोर। अब आप नियम लगा के भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं। नियम क्या है कि बेस इक्वल है तो पावर को ऐड कर दो, तो माइनस टू की पावर माइनस थ्री प्लस और ये माइनस फोर, ये तो फॉर्मूले वाला प्लस है। इधर देखो इक्वल टू माइनस टू की पावर माइनस थ्री और मैंने बताया प्लस इंटू माइनस क्या होता है, माइनस फोर।
फिर आगे माइनस टू और इसकी पावर को प्लस कर दो आपस में तो माइनस के सेवन। क्या ये two raise to power minus seven answer सही है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि घातांक का आंसर हमेशा प्लस की फॉर्म में आता है। तो प्लस की फॉर्म में कैसे चेंज करना है कि अगर अंश में माइनस की कोई घात दे रखी है तो उसे आप बट्टा में भेज दो, यानी हर में भेज दो। तो वन अपॉन माइनस टू का तो माइनस टू ही रहेगा, आधार को चेंज नहीं करते हैं, सिर्फ इसकी पावर को क्या बनाते हैं, प्लस बनाते हैं। तो अब इसको कैसे लिखेंगे, एक बट्टा माइनस टू की पावर सेवन, इसका मतलब होगा माइनस टू को सेवन टाइम्स लिखना है, फिर उनको क्या करना है, आपस में मल्टीप्लाई करा के आपको सिंपली आंसर देना है। इसी प्रकार जैसे p की पावर माइनस थ्री और p की पावर माइनस टेन, तो इसमें भी डायरेक्ट कर सकते हैं कि p एक आधार है दोनों का और पावर को प्लस कर दो, three plus minus minus ten, p की पावर थ्री माइनस टेन यानी इक्वल टू p की पावर माइनस सेवन, p की पावर माइनस सेवन। क्या p की पावर माइनस सेवन सही है? बिल्कुल नहीं, आंसर सही है one upon p reach to power seven, correct answer is one upon five p reach to power seven. इसी प्रकार इसको भी कर सकते हैं आप, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर माइनस फाइव और थ्री की पावर सिक्स, बेस इक्वल पावर को ऐड कर दो और डायरेक्टली आंसर दे दो। ये वाले नियम सारे हमने क्लियर कर लिए हैं कि भाई ए की पावर m बटा ए की पावर n बता दिया मैंने, ये भी बता दिया घात के ऊपर घात है, ये है घातें समान है लेकिन बेस इक्वल नहीं है, तो घात को होल घात के रूप में लिखते हैं और बेस को आपस में मल्टीप्लाई करा देते हैं। और ये वाला जब घातें समान है और डिवीजन में दे रखी है तो उसकी होल घात ले लो आप, और a raise to power zero क्या होता है, वन ही होता है, सबको पता है। नेक्स्ट पेज पे बात करते हैं। देखो कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, दो एग्जाम्पल हैं, दोनों एग्जाम्पलों को ध्यान से समझो। फर्स्ट है two raise to power minus three, सबको पता है, क्लास सेवंथ में भी पढ़ चुके हैं कि टू की पावर माइनस थ्री, इसका मतलब होता है वन अपॉन टू की power three is equal to two की पावर थ्री का मतलब two into two into two यानी eight, one upon eight. Next है one upon three raise to power minus two. ये क्वेश्चन सॉल्व करते रहो, इससे आपका लेवल तैयार होगा। इधर देखो one upon one upon three raise to power, इधर क्या है one upon three raise to power minus two, इसका मतलब आपको क्या करना है, वन इंटू थ्री की पावर माइनस टू को ऊपर भेज दो तो थ्री की पावर टू, Equal to equal to one into three की पावर टू होती है नाइन और वन इंटू नाइन हमेशा क्या होता है नाइन। फिर नेक्स्ट देखो माइनस फोर की पावर फाइव और माइनस फोर की पावर माइनस टेन, पिछली बार क्लास में कर लिया। ये देखो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, टू की power five upon two reach to power minus six. Simple सा काम है, ये वाली फॉर्मूला लगाना है डिवीजन वाला कि दोनों के बेस सेम है और पावर अलग अलग है, तो ऊपर वाले बेस को आप ऐसे ही रखो और नीचे वाले चीज को ऊपर ट्रांसफर कर दो, तो two reach to power six. अब ध्यान से देखो, बेस इक्वल पावर एट, तो two reach to power eleven is this correct answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, माइनस यानी four reach to power minus three, four reach to power minus three को घात और उसके आधार दो के रूप में लिखिए। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, घात और उसके आधार के रूप में लिखो। यानी जब कोई ऐसे क्वेश्चन आ जाए ना तो उसको इस टाइप से करो आप कि जो बेस है उसको तोड़ दो आप। कैसे तोड़ोगे? अब आज ये गुणनखंड विधि यानी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, यानी बेस को आप कैसे लिख सकते हैं, टू की पावर टू। अगर ऐसा भी किसी को पता नहीं है तो फोर का आप प्राइम फैक्टराइजेशन कर दो, टू से डिवाइड करो, टू और वन, दो फैक्टर बने, टू की पावर टू, ये टू यहां से आया, क्लियर। अब देखो टू की पावर टू और फिर इसकी होल पावर क्या है, फिर इसकी होल पावर है माइनस थ्री। अब अलग वाला नियम लग रहा है, घात के ऊपर घात तो घाते आपस में गुणा। टू की पावर माइनस सिक्स, क्या टू की पावर माइनस सिक्स सही है? बिल्कुल नहीं। One upon two reach to power six, this is correct answer, ये सही है। तो आप इसमें बता सकते हो कि भाई आधार क्या है घात क्या है, तो आधार और घात बताने के लिए आपको इस फॉर्म में ढूंढना पड़ेगा। तो आधार तो दो है और घात इसकी है माइनस की छह। देखो आगे दे रखे हैं सरल करना, वैसे सारे सवाल सरल की फॉर्म में हैं लेकिन उनका लेवल लो से हाई लेवल है। तो देखो इसमें से कोई ऐसा एग्जाम्पल उठाते हैं जो कुछ अलग सा हो, जैसे ये वाला मैं देखता हूं, ये वाला एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल देखो, minus four reach to power minus three, five की power minus three into minus five की पावर माइनस का थ्री। देखो अब इसमें दो अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सम्मिलित हैं। माइनस फोर की पावर माइनस थ्री, पहले तो आप ये काम कर दो कि इसको प्लस की फॉर्म में चेंज कर दो, यानी इसे आप बना दो एक बट्टे माइनस फोर की पावर थ्री, क्लियर, इंटू, अब इसमें बेस इक्वल वाला फॉर्मूला लगा दो कि बेस दोनों के फाइव है, इधर है माइनस फाइव, तो इधर भी नहीं बैठेगा, बेस इक्वल वाला तो बिल्कुल ही नहीं बैठेगा। तो क्या करेंगे, वही तरीका अपनाओ, one upon five raise to power three into one upon minus five raise to power three. करना क्या है कि जब कोई ऐसी परिस्थिति हो और उसमें संख्या आपस में एक दूसरे से नहीं कट रही है तो आप अंश को अंश से गुणा करवा दो और हर को हर की फॉर्म से गुणा करवा दो। फिर अगर सरलतम रूप में लिखना चाहे तो लिख सकते हो, वैसे नहीं लिख सकते हैं, वही हमारा फाइनल आंसर होता है लास्ट स्टेप। इक्वल टू ऊपर वन ही है तो वन। अब देखो सबसे पहले आप साइन को गुणा करवाओ, माइनस इंटू प्लस, इधर कुछ भी नहीं है प्लस है, माइनस इंटू प्लस माइनस और माइनस इंटू माइनस प्लस। अब थोड़ा टाइम लगेगा। Four raise to power three क्या होता है, जैसे four raise to power three, four की पावर थ्री होता है सिक्सटी फोर, फाइव की पावर थ्री होता है वन ट्वेंटी फाइव, और इधर है फाइव की पावर थ्री भी वन ट्वेंटी फाइव। इधर टाइम लगेगा मल्टीप्लाई करने में, आप इसको मल्टीप्लाई करके आंसर की फॉर्म में लिख सकते हो। इसी टाइप से सेम क्वेश्चन है, सरल करना, घातांक के रूप में लिखना, ओनली फॉर आपको घातांक के रूप में लिखना। फिर आप या तो आप ऐसे कर दो, इन सबको मल्टीप्लाई करा के फिर इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर दो, वो अपने आप घातांक का रूप पकड़ लेगा, या डायरेक्टली लिख दो, <clears throat> ऐसे भी तो लिख सकते हैं इस चीज को। देखो एक तरीका और भी है कि वन अपॉन माइनस फोर की पावर थ्री इंटू, इधर देखो, इधर पहले साइन को मल्टीप्लाई करा दो, पूरा एक ही रखो, minus plus minus minus into minus plus, फिर देखो फाइव की पावर थ्री और फाइव की पावर थ्री, फाइव की power six, five reach to power six, one upon, और अपॉन को ऊपर ले जा सकते हो आप, तो four reach to power minus three into five reach to power minus six, ये भी आंसर इसका हो सकता है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट कुछ एक एग्जांपल दे रखा है, स्टैंडर्ड एग्जांपल। इधर देखो, नॉर्मली ले रहा हूं मैं, क्वेश्चन ही ले रहा हूं, यानी माइनस थ्री। ऐसे प्रश्नों को आप ध्यान से समझने का प्रयत्न करें क्योंकि एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन ही ज्यादा आते हैं।
Minus three raise to power m plus one, clear, into minus three raise to power five is equal to minus three raise to power seven. देखो अब सारे नियम इसमें लगेंगे। सबसे पहले पकड़ो इसका आधार माइनस तीन, इसका भी आधार माइनस तीन, इसका भी आधार माइनस तीन। मैं एक चीज आपके सामने क्लियर कर रहा हूं कि कई बार कैसा हो, ऐसा होता है कि ए रीच टू पावर अगर x है is equal to b raise to power b अगर x है, अगर कोई ऐसी कंडीशन है, वैसे कोई नंबरिंग फॉर्म में आपको क्वेश्चन दे रखा होगा, लेकिन आपको इस टाइप से समझना होगा कि ए की पावर भी x है और बी की पावर भी x है, जब बराबर के इधर और उधर यानी लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों टाइप संख्या दे रखी है, तो अगर उसकी पावर सेम है तो उसके बेस को आप इक्वल की फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी बराबर के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। और अगर इसका उल्टा वर्जन आ जाए कि a raise to power y into b raise a raise to power x, अगर उसके बेस सेम आ जाए और पावर अलग अलग आ जाए तो आपको बेस को बराबर मान लेना, बेस तो बराबर रहेंगे ऑलरेडी, तो आपको बराबर किसको करना है, y बराबर x करना है। इस कंडीशन में आपको y बराबर x यानी उसकी घातों को बराबर करना है, और ऊपर वाले केस में आपको क्या करना है, उसके आधारों को आपस में बराबर कर देना, यानी a is equal to b। ये चीज मैं हटा रहा हूं। देखो अब अपन को क्या करना है, इधर तो लगाना आधार m प्लस वन है, इधर भी minus three raise to power five है, तो बेस समान पावर को ऐड कर दो, यानी m प्लस वन और प्लस फाइव, इसकी घात ये है और इधर वाले की घात पांच है, बराबर लिख दो माइनस थ्री की पावर क्या है, सेवन है, माइनस थ्री की पावर सेवन। अब देखो माइनस थ्री जो संख्या जुड़ती है उसे जोड़ दो और नहीं जुड़ती है उसे वहीं पड़ी रहने दो, यानी हम जब बीजीय व्यंजक पढ़ेंगे उसमें समान और असमान पदों के बारे में मैं आपको बड़े ही अच्छे ढंग से पढ़ाऊंगा, तो आप देखना कैसी चीजें बीजगणित में जुड़ती है और कैसी चीजें नहीं जुड़ती है। तो इधर देखो m अलग ही रहेगा और पांच और ये कितने होते हैं, छह, is equal to minus three की पावर क्या है, सेवन। अब मैंने जो नियम बताया उस नियम को देखना। इधर देखो दोनों आधार सेम है, दोनों आधार क्या है, सेम है, तो आपको उसकी घातों को बराबर करना है। तो घातें क्या है, m plus six is equal to seven, m plus six is equal to seven, यानी m is equal to, सरल समीकरण में ऐसी चीजें हम पढ़ते हैं कि m is equal to seven minus six, यानी कोई भी अचर जब एक पक्ष से दूसरे पक्ष में जाता है तो उसका चिन्ह चेंज हो जाता है। ये समीकरण में नॉर्मल सी बातें हैं।
समीकरण के एक पक्ष को यानी बाएं पक्ष को अगर दाएं पक्ष पे शिफ्ट कर रहे हैं और दाएं वाले पक्ष को बिल्कुल बाएं पक्ष में शिफ्ट कर रहे हैं, यानी दोनों पक्षों को आपस में इंटरचेंज कर रहे हैं, तो साइन चेंज नहीं होता। होता तो है लेकिन बताते नहीं क्यों, इधर जाता है वो भी माइनस हो जाता है, इधर वाला जो प्लस का है वो उधर जाता है वो भी माइनस, तो माइनस माइनस आपस में कैंसिल हो जाते हैं। तो ऐसा डायरेक्ट ही नियम में बोलते हैं कि भाई साइन चेंज नहीं होता है। बाकी एक एक जब पद जाता है इधर उधर तो प्लस का माइनस और माइनस का प्लस, तो m is equal to one final answer. Clear. Next, next है अपन के एक एग्जांपल दे रखा है टू की पावर थ्री और उसके ऊपर दे रखा है माइनस का टू। देखो अगर ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो आपको पावर को सेपरेट लेना पड़ेगा। पावर को क्या करना पड़ेगा, सेपरेट लेना पड़ेगा। कैसे भाई, कि ये घात अंश के ऊपर भी है और ये वाली घात हर के ऊपर भी है, तो अंश के ऊपर मतलब टू की पावर माइनस टू भी है और थ्री की पावर माइनस टू भी है। अब क्या करना है भाई, अब करना जो चीज नीचे है उसको ऊपर भेज दो और ऊपर वाली को नीचे शिफ्ट कर दो, यानी नीचे वाली चीज ऊपर गई तो थ्री की पावर टू के रूप में चेंज हो गई और ऊपर वाली नीचे आई तो टू की पावर टू के रूप में चेंज हो गई। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, थ्री की पावर टू क्या होती है नाइन और two raise to power two क्या होती है फोर, तो nine upon four is this correct answer. ये वाला सॉल्यूशन है इसका, ठीक है। फिर नेक्स्ट दो क्वेश्चन दे रखे हैं, मैं ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे ढंग से प्रस्तुत कर रहा हूं, ठीक है। रब कर देता है इस चीज को कि यार ब्लैक कलर लेते हैं, ठीक है। यानी मंजिला कोष्टक के अंतर्गत चीजें दे रखी है वन बाई थ्री, क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं, minus one by two minus one by two minus minus one by two power minus three and divide by one upon four all power minus two और मंजिला कोष्टक बंद साइड, इधर दे नहीं रखा पर्सन में, ऐसे लिख देना, क्लियर। अब ये नियम लगाना, अगर आपके सामने आधार समान, घाते समान, ए की पावर माइनस एक है तो क्या करते हैं, ए की पावर जीरो है तो क्या करते हैं, अगर घात के ऊपर घात दे रखी है डिवीजन वाले रूल्स, और माइनस के ऊपर अगर सम घात है, माइनस के ऊपर अगर विषम घात है, और ए की पावर एक्स और बी की पावर एक्स है, जो ये सारे रूल्स है वो आपके दिमाग में एक अच्छी तरह से घूमने चाहिए, तब आप इन प्रश्नों को आसानी से सरल कर पाओगे। एक रील बननी चाहिए, फॉर्मूलों की एक रील दिमाग के अंदर घूमनी चाहिए, वो रील अपने आप आपको उस लेवल तक पहुंचा देगी।
तो फॉर्मूले आप कोई लोग बोलेंगे भाई फॉर्मूले कैसे याद करें, तो फॉर्मूलों को आपको रोजाना पढ़ना पड़ेगा, याद करने से याद नहीं होते। आप हमेशा एक बार उनको देख लो, फिर बिना देखे देखे लिखने का प्रैक्टिस करो, क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करो, ऑटोमेटिक अपने आप दिमाग में घुस जाएंगे। इधर देखो, अब देखो सबसे पहले बात आती है, मैंने कल कोष्टकों के बारे में बताया कि सबसे पहले लाइन कोष्टक सॉल्व करो, फिर छोटा कोष्टक, फिर मंजिला कोष्टक, फिर बड़ा कोष्टक, फिर डिविजिबिलिटी के जो रूल्स हैं क्या भाई डिवीजन पहले सॉल्व करो और फिर गुणा, फिर प्लस या माइनस, जो आपको अच्छा लगे, इस टाइप से अपन चलते हैं। इधर देखो मंजिला कोष्टक के अंदर एक चीज दे रखी है, तो सबसे पहले इस चीज के बारे में हमने अध्ययन किया कि अगर कोई ऊपर माइनस की पावर है होल के रूप में तो उसे सेपरेट कर दो, यानी अलग अलग दे दो, वन के साथ भी दे दो और थ्री के साथ भी दे दो। तो वन की पावर माइनस टू और थ्री की पावर माइनस टू माइनस, इधर देखो वन की पावर माइनस थ्री और टू की power minus three divide by one की पावर माइनस टू और फोर की पावर माइनस टू, मंजिला कोष्टक। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप होगा क्या माइनस की पावर नीचे है तो ऊपर भेज दो, ऊपर है तो नीचे भेज दो, ये चीज आपको करनी होगी। तो भाई ऊपर भेजेंगे three raise to power two, नीचे आएगी तो वन की पावर टू, टू की पावर थ्री, वन की power three divide by four raise to power two और one raise to power two. Next देखो थ्री की पावर टू नाइन, अब डायरेक्ट काम करना, अब बच्चों वाले काम नहीं करने, अब डायरेक्ट काम करना। क्या थ्री की पावर टू होती है अपॉन वन की पावर वन होती है, वन की पावर टू वन होती है, तो वन को अगर थ्री की पावर टू यानी वन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो डायरेक्ट आंसर क्या आएगा, नाइन माइनस टू की पावर थ्री एट अपॉन इधर क्या वन की पावर थ्री का मतलब क्या होगा, वन ही होगा, वन से डिवाइड करेंगे तो भी एट ही आएगा। अब दो काम साथ करते रहो कि डिवीजन का साइन हटाओ, डिवीजन का साइन हटते ही किसमें चेंज होता है, मल्टीप्लाई के साइन में चेंज होता है, तो मल्टीप्लाई का साइन लगा दो और four is to power two sixteen होता है, one is to power two होता है, तो वन को अब अगर सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो आंसर सिक्सटीन आएगा, तो इंटू लिख दो आप सिक्सटीन। वैसे आप डिवीजन में रखो इस चीज को, क्योंकि हमारे अगर अपॉन में कोई चीज होती है ना तो इसको इंटू में चेंज करते हैं, आप इसे डिवीजन की फॉर्म में ही रखो, डिवीजन की फॉर्म में एडवांस नहीं करना है, डिवीजन की फॉर्म में ही रखना है। क्यों, अगर कोई नीचे बट्टा में संख्या होती ना तो हम उसको चेंज करते फिर सॉल्व करने का प्रयत्न करते। ये तो डिवीजन की फॉर्म में ऑटोमेटिकली अगर एट से डिवाइड हो जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो हम लेसे पे कर लेंगे।
sixteen. Clear? Next देखो नाइन में, अब देखो अब काम अलग है भाई। कई लोग क्या करते हैं अपनी सुविधा के लिए नाइन में से एट माइनस कर दे रहे हैं, बिल्कुल ये चीज गलत है, क्योंकि बोर्ड मास का नियम क्या होता है, बोर्ड मास के नियम को फॉलो करना पड़ेगा। बोर्ड मास का नियम होता है, बी का मतलब होता है bracket, B R A C K E T, bracket. Bracket का मतलब ब्रैकेट को हमने पूरे ही परिपूर्ण तरीके से सल कर लिया। फिर है ओ, ओ का मतलब होता है ऑफ इंग्लिश में, और हिंदी में इसका मतलब होता है गुणा। यानी अगर भी हिंदी में का लिखा है, इंग्लिश में ऑफ लिखा है, इसका मतलब हमेशा आपको समझना है गुणा। और डी का मतलब होता है डिवीजन, सबको मालूम है, भाग होता है। और एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई, गुणा। और ए का मतलब होता है एडिशन यानी प्लस, एस का मतलब सब्ट्रैक्शन यानी माइनस। ये चीजें ध्यान करना। एट, और अब देखो भाग के चिन्ह को मल्टीप्लाई में चेंज करना ही पड़ेगा, वरना हमारा काम टफ हो जाएगा। तो क्या कर लेंगे, या तो आप ऐसे करो वन बाई, जैसे एट डिवाइड बाई सिक्सटीन है, मैं डायरेक्टली बता देता हूँ, एट डिवाइड बाई सिक्सटीन है, इसका मतलब होता है एट अपॉन सिक्सटीन यानी वन बाई टू। ये तो आप वन बाई टू लिख दो डायरेक्ट इस एट को रब करके, या फिर ऐसा तरीका अपनाओ मल्टीप्लाई में चेंज करो, फिर वन अपॉन क्या कर दो, सिक्सटीन कर दो, क्योंकि सिक्सटीन के नीचे कुछ भी नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, वन कर सकते हैं, कोष्टक बंद कर दो। फिर वही तरीका है एट टू जा सिक्सटीन यानी वन बाई टू, और नाइन में से अगर हम वन बाई टू को माइनस करेंगे तो पीछे क्या आएगा, टू, इसका एलसीएम आ जाएगा eighteen minus one is equal to seventeen upon two, यानी फाइनल आंसर आ जाएगा सेवनटीन अपॉन टू। क्लियर? नेक्स्ट देखो क्या प्रॉब्लम भाई, ओहो सवाल इधर देखो भाई, इधर ये मंजिला कोष्टक लगा है, अगर हम इस मंजिले कोष्टक को नहीं लेते तो हमारा ये सवाल सही होता। अगर इस मंजिले कोष्टक को पर्सन वाले को नहीं लेते तो ये हमारा सवाल सही है, वरना अगर आप यहाँ मंजिला कोष्टक है तो इस पूरी चीज को आपको अलग सर्च करना होगा और वन बाई फोर को भी आप अलग फॉर्म से चेंज करो। वैसे अगर क्वेश्चन ऐसा है तो आंसर ऐसा आएगा सेवनटीन अपॉन टू, और क्वेश्चन अगर इस फॉर्म में है तो उसका आंसर जो इस बुक में दे रखा है उस टाइप से आएगा। हमने क्वेश्चन चेंज कर दिया। नेक्स्ट देखो ट्वेल्व पॉइंट वन, ट्वेल्व पॉइंट वन को आप ध्यान से समझोगे सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, सारे डाउट क्लियर कर लेंगे। इधर देखो ये जो ब्रैकेट है ना मंजिला, इस चीज का बोल रहा हूं। नेक्स्ट देखो, चलो कोई बात नहीं, ऐसी चीजें होती रहती हैं। Three raise to power minus two, अब हम डायरेक्ट कर सकते हैं three raise to power minus two, इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं one upon three raise to power two यानी one upon nine is this final answer. इसको भी अपन ने कर लिया पहले, जैसे माइनस फोर की पावर माइनस टू है तो आप क्या करोगे, सबसे पहले वन अपॉन माइनस फोर की पावर टू कर दोगे, फिर क्या कर दोगे one upon minus four into minus four is equal to one upon sixteen, ऐसे भी कर सकते हो। फिर देखो one by two raise to power minus five, ऐसे क्वेश्चन आ जाए। मैं इस क्वेश्चनों में टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ आपका, डायरेक्टली बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन बड़े क्वेश्चनों में ऑटोमेटिक मिक्सिंग आ जाएंगे। तो इसमें पावर सेपरेट कर दो, वन के ऊपर भी माइनस फाइव ले लो और टू के ऊपर भी माइनस फाइव ले लो, फिर उनको नीचे वाली को ऊपर, ऊपर वाली को नीचे, वही काम करना है। इधर देखो ये डिवीजन वाला है, जैसे माइनस फोर की पावर फाइव है, माइनस फोर की पावर फाइव है, डिवाइड का साइन मैं इधर से हटा रहा हूं, यानी पहले पर्सन लिख रहा हूं या हटा दूं कोई फर्क नहीं पड़ता है। एट, तो क्या करना, माइनस फोर की power five upon minus four की पावर एट करोगे क्या भाई, ये तो आप माइनस से माइनस डायरेक्ट कैंसिल कर दो, क्लियर, क्योंकि अगर माइनस को, अच्छा माइनस कॉस्ट के अंदर है, माइनस कॉस्ट के अंदर, इधर माइनस कॉस्ट के अंदर है, तो मैंने एक ट्रिक बताई कि माइनस के ऊपर अगर, माइनस के ऊपर अगर विषम घात है तो साइन किसका आएगा, माइनस का, और फोर की पावर फाइव, फोर की पावर फाइव ही रहेगी, डिवाइड बाई माइनस के ऊपर सम पावर है, इसका मतलब साइन किसका आएगा, प्लस का, और फोर की पावर एट, फोर की power eight, minus four raise to power five upon four raise to power eight equal to minus तो आप बाहर ही रखो और इस पे काम करो, फोर की पावर फाइव इंटू फोर की पावर एट जब ऊपर जाएगी तो किस में कन्वर्ट होगी, four raise to power minus eight is equal to minus, अब दोनों को प्लस कर दो, फाइव पे माइनस एट डायरेक्ट लिख रहा हूं, यानी four raise to power minus three, और आगे माइनस का साइन भी है, आगे माइनस का साइन भी दे रखा है। अब क्या करेंगे, वन अपॉन माइनस फोर की पावर थ्री, यानी एक बट्टे माइनस चार इंटू माइनस चार इंटू माइनस चार, या डायरेक्ट भी कर लो, माइनस फोर के ऊपर थ्री है तो साइन तो माइनस का ऑटोमेटिक आएगा, यानी one upon minus minus plus और प्लस माइनस माइनस, और फोर को फोर से सिक्सटीन, सिक्सटीन को फोर से किया तो सिक्सटी फोर, यानी फाइनल आंसर है एक माइनस एक बटा चौसठ। और देखो ये वाला भी सिंपल है, एक के ऊपर दो ले लो और इसमें घात के ऊपर घात होगी तो घातें गुणा हो जाएगी, वन की पावर टू और टू की पावर सिक्स, यानी one upon two raise to power six, one upon two raise to power six final answer. ये भी चीज, ये देखो तीसरा सवाल, question number third, question third, तीसरा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन तीन को आप इस टाइप से करो, माइनस थ्री की पावर फोर, माइनस थ्री की पावर फोर इंटू पांच बटे तीन की घात चार। करना कुछ नहीं है, बस नियम लगाना है। माइनस थ्री की पावर फोर है, डायरेक्ट देखो साइन किसका आएगा, प्लस का आएगा, क्योंकि ऊपर पावर क्या है, इवन है, सम है, और थ्री की पावर फोर, थ्री को फोर टाइम्स लिख दो, वैसे पड़े रहने दो क्योंकि आगे सॉल्यूशन हो जाएगा। अब पावर सेपरेट कर दो, बस थ्री की पावर फोर से थ्री की पावर फोर को कैंसिल कर दो, फाइव की पावर फोर, या फिर आपको फाइव को फोर टाइम्स लिख के भी आंसर दे सकते हो। पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस फाइनल उत्तर। ये देखो माइनस थ्री की पावर माइनस सेवन क्या दे रखा है, थ्री की पावर माइनस सेवन यानी थ्री की पावर माइनस प्लस थ्री की पावर माइनस के सेवन डिवाइड बाई थ्री की पावर माइनस टेन। ब्रैकेट का विशेष ध्यान रखिए, पिछले क्वेश्चन में भी हम ब्रैकेट भूल गए थे, इंटू थ्री की पावर माइनस फाइव। अब देखो डिवीजन के रूल्स को सॉल्व करो, थ्री की power minus seven upon three raise to power minus ten into, इसको भी थ्री की पावर माइनस फाइव की फॉर्म में ही रहने दो क्योंकि लास्ट में अपन इनको साथ ही सरल करेंगे। अब देखो इस वाली पावर को ऊपर भेज दो तो ये थ्री की पावर टेन के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी और ये वाला थ्री की पावर माइनस फाइव ही रहेगा। अब देखो एक डायरेक्टली रूल्स लग रहा है, आधार समान घातें जुड़ती हैं, सबका आधार तीन है और पावर को आपस में क्या कर दो, प्लस कर दो। माइनस सेवन और प्लस के टेन प्लस के थ्री और प्लस के थ्री और माइनस के पांच क्या हो जाएंगे, माइनस के टू, और इसका आंसर हो जाएगा एक बटा तीन की पावर दो यानी वन अपॉन नाइन। क्लियर। वैसे सेम टाइप से यही करना मल्टीप्लाई का है। अब मैं तीसरा का कुछ एक स्टैंडर्ड सवाल लेता हूं, वैसे इस टाइप के सवालों का आंसर डायरेक्टली आप बता सकते हैं क्या होगा, वन होगा। तो फालतू में अपना टाइम वेस्ट मत करें कि थ्री की पावर माइनस वन, फोर की पावर माइनस वन और फाइव की पावर माइनस वन, अगर उसके ऊपर होल के रूप में घात अगर जीरो है तो अंदर वाले पोर्शन को सरल करने की भी बिल्कुल जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आपको आंसर लिखना है वन। ये वाला, इस वाले में देखो, इस वाले एक कोई क्वेश्चन लेते हैं, एक क्वेश्चन लेके इनको सरल करते हैं।
इधर देखो, कोई एक क्वेश्चन ले लो, जैसे मैं यही क्वेश्चन ले रहा हूं, वन बाई टू की power minus two into one by three into one by three की power minus two into plus है, बीच में क्या है, प्लस है, प्लस लगाओ, बीच में प्लस का साइन है, बीच में प्लस डालो, plus plus, clear. One by four raise to power भी है माइनस के टू। अब देखो एक ही तरीका अपनाओ कि सब में पावर सेपरेट कर दो, अपनी अपनी पावर दे दो। Minus two, two reach to power minus two, one reach to power minus two, three reach to power minus two, plus one reach to power minus two और four reach to power minus two. अब क्या करना, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, वही सेम मैदान। क्वेश्चन थ्री की पावर टू, वन की पावर टू, प्लस फोर की पावर टू और वन की पावर टू, टू की power two, four upon one, four ही आएगा, प्लस थ्री की पावर, यानी नीचे वन की पावर टू है, इसका मतलब सब में एक से डिवाइड करने पर वही नंबर वापस हमको रिश्यू होगा। इसका मतलब है डायरेक्टली इसका स्क्वायर करके लिख दो और सबको प्लस कर दो। सोलह और चार बीस, बीस और नौ कितने हो गए, ट्वेंटी नाइन गुण तीस। क्लियर। पांच वाले क्वेश्चन को इधर ही देख लो, यानी मंजिला कोष्टक के अंदर के छोटा कोष्टक दे रखा, तो मंजिले कोष्टक तो ऐसे ही रहने दो। फिर क्या करना है, छोटे वाले कोष्टक में देखो माइनस, देखो इस चीज को ध्यान से समझो कि माइनस टू के ऊपर माइनस टू है, यानी माइनस टू की power minus two, clear, upon three के ऊपर माइनस टू। देखो इसकी होल घात तो दो मैं पहले ही लिख दी ऊपर, होल घात तो पहले ही ऊपर लिख दो, और थ्री की पावर माइनस टू है, इसका मतलब है थ्री की पावर माइनस का टू, क्लियर। अब कई लोग सोचते हैं माइनस, ये माइनस चाहे हर में हो तो ही उस पर्सन के आगे ही काउंट किया जाएगा और अंश के साथ हो तो भी आगे ही काउंट किया जाए, वैसे अंश के साथ ही इसे रहने देते हैं। अब देखो ऊपर पावर, इसको कुछ कहना ही नहीं, पहले अंदर वाले पोर्शन को सोल्व करो फिर इसकी पावर के रूप में सॉल्यूशन करो। तो माइनस टू की पावर, देखो अब ये काम कर दो, माइनस तो पड़ा रहने दो भाई, इसको तो कुछ कहो ही मत, ऊपर वाले को नीचे ले आओ और नीचे वाले को ऊपर लेके गए और ऊपर वाले को नीचे लाओ, पावर टू इक्वल टू देखो माइनस की पावर अब सम है, अब ब्रैकेट के अंदर माइनस है और ऊपर पावर टू है यानी सम है, तो इसका मतलब है प्लस का साइन आएगा। प्लस थ्री की पावर टू और ऊपर टू और है तो थ्री की पावर टू टू जा फोर और टू की पावर टू और ऊपर होल पावर टू है, तो ये पावर अगर सेपरेट लो या फिर डायरेक्ट ही कर लो, तो टू की पावर फोर। अब इसका आंसर थ्री बटा टू की होल पावर फोर के रूप में भी दे सकते हैं और इसकी पावर को आप ब्रेक करके भी इसका आंसर दे सकते हैं, दोनों ही तरीके सही है, वो आपके ऑप्शन पे डिपेंड करेगा। ये मैंने बता दिया। अब देखो लास्ट में मान ज्ञात करना, कोई एक क्वेश्चन लेते हैं, कोई any one question we take it, clear. इधर देखो ये ले या फिर ये ले, बट्टे वाला ही ले, एट की पावर एट की power minus one into five की पावर थ्री अपॉन टू की पावर माइनस फोर। आपको यही काम करना, जो पावर माइनस की है उसको नीचे भेज दो, नीचे माइनस की है तो ऊपर भेज दो। देखो ऊपर गया टू की पावर फोर है, एट की पावर वन नीचे आएगी तो एट बन जाएगा और फाइव की पावर ऊपर है थ्री तो वहीं उसे पड़ा रहने देंगे। अब क्या करना है कि टू की पावर फोर का मतलब होता है सिक्सटीन इंटू फाइव की पावर थ्री का मतलब होता है वन ट्वेंटी फाइव, यानी इसे आप तीन चार बार लिख सकते हैं जो भी नियम है, अपॉन एट, एट टू जा सिक्सटीन और वन ट्वेंटी फाइव को अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू फाइव जीरो यानी टू फिफ्टी आंसर आ जाएगा दो सौ पचास। नेक्स्ट देखो ये क्वेश्चन ध्यान से देखो, m का मान ज्ञात करो जिसके लिए 5 की power m divide by 5 की power minus three is equal to five की पावर फाइव, फाइव की power m divide by five raise to power minus three is equal to five raise to power five. सबसे पहले तो डिवीजन का नियम लगाओ, फाइव की power m upon five raise to power minus three equal to five की पावर फाइव। अब क्या करेंगे, बेस इक्वल दोनों के, तो नीचे वाली पावर को ऊपर भेज दो, तो फाइव की पावर प्लस की three is equal to five की power five. Base equal power add कर दो, फाइव एम प्लस क्या कर देंगे थ्री is equal to five की पावर फाइव। अब एक चीज मैंने बताई, अगर आधार सेम है तो घातों को आपस में क्या कर दो, इक्वल कर दो, घातों को आपस में इक्वल कर दो जब इक्वल का साइन बीच में है तो।
तो m प्लस थ्री, देखो अपन का एग्जाम्पल और ये क्वेश्चन सेम ही है, एग्जाम्पल भी ये सेम था और क्वेश्चन भी सेम है, जहां तक इसमें अंकों का भी बिल्कुल चेंजेस नहीं है। m is equal to two. अब कई लोग पूछेंगे भाई हमारा आंसर ये सही है या गलत है, तो अगर कोई भी समीकरण है या ये घात घातांक में मान ज्ञात करने वाले क्वेश्चन है तो जो आंसर आपको प्राप्त होता है वो वापिस आप क्वेश्चन में पुटअप कर दो। क्वेश्चन में जो वैल्यू दे रखी है, आंसर में जो वैल्यू आई है वो क्वेश्चन में वापस पुटअप कर दो, आपका आंसर बिल्कुल करेक्टली चेक हो जाएगा कि सही है या गलत है। देखो मैं चेक करके बताता हूँ हाउ टू चेक इट, इसे इसे चेक कैसे करेंगे, ठीक है ना। तो चेक करने के लिए क्या करेंगे, m की वैल्यू अपन के पास क्या आई, टू आई, देखो टू डिवाइड बाई फाइव की power minus three equal to five reach to power five. देखो फाइव की पावर टू अपॉन में फाइव की power minus three equal to five की पावर फाइव, फाइव की पावर टू इंटू फाइव की reach to power minus three ऊपर भेज दो, तो फाइव की power three is equal to five की पावर फाइव। अब देखो बेस इक्वल पावर प्लस होगी पांच पांच, अगर दोनों साइड बराबर हैं, अगर दोनों साइड पांच की पावर पांच और पांच की पांच पांच बराबर है तो समझ लेना अपना आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर छह मान ज्ञात करना है। मान ज्ञात करने वाले क्वेश्चन में चाहे फर्स्ट करो या सेकंड करो, मैं फर्स्ट वाला क्वेश्चन आपको करवाता हूं। मंजिला कोष्टक में अंदर चीजें दे रखी है, वन बाई थ्री की power minus one minus bracket one by three की पावर माइनस वन, इसकी होल घात क्या है माइनस की वन। डायरेक्ट करो, मंजिला कोष्टक डाल दो। अब देखो पावर को अंदर भेज दो, यानी वन की पावर माइनस वन और थ्री की power minus one minus one की पावर माइनस वन और फोर की पावर माइनस वन, ब्रैकेट में होल पावर है माइनस वन इक्वल टू थ्री की पावर माइनस वन ऊपर भेज दो, थ्री की पावर वन थ्री होता है, वन की पावर वन भी वन ही होता है, माइनस फोर की पावर वन माइनस वन को ऊपर भेज दो, फोर की पावर वन भी फोर ही होता है, और इधर वाला भी नीचे वन हो जाएगा, इसकी होल पावर है माइनस वन। इधर देखो, अब इन चीजों को सॉल्व करो, यानी थ्री बटा वन थ्री होता है और वन बाई फोर फोर होता है, और इसकी पावर है माइनस की वन। अब देखो थ्री माइनस फोर मैंने कल आपको बताया, डायरेक्टली पता है कि जो संख्या ज्यादा उसका साइन लो और ज्यादा वाले में से कम वाले नंबर को माइनस कर दो, यानी माइनस का वन आंसर आएगा। माइनस वन की पावर माइनस वन है, अब कैसे करेंगे? कई लोग क्या कहते हैं इस माइनस को दे के नीचे प्लस कर देते हैं, नहीं, ये तो बेस बेस को आपको बिल्कुल भी कुछ भी नहीं कहना है, यानी वन अपॉन माइनस वन की पावर वन, यानी ये वाली पावर है ना यहाँ प्लस हो जाती है, यानी वन अपॉन यानी minus one upon one is equal to minus one, pure answer. अगले वाला भी सेम ही है, एक सेवंथ का करवा देता हूं मैं आपको, एक सेवंथ का करते हैं।
एक सेवंथ का करता है, इस चीज को रब कर देते हैं प्रॉपरली वे से। अब देखो सेवंथ वाला देखो, फर्स्ट ये चीज देखो, ये चाहे ये करो चाहे ये करो, मैं टी वाला करवा देता हूं आप। नॉर्मल है, कल भी किया इस टाइप का क्वेश्चन कि 25 into ten reach to T reach to power minus four है और 5 की पावर माइनस थ्री है into ten into T reach to power minus eight है, तो कैसे करेंगे? और एक चीज दे रखी है t is not equal to zero, यानी t is not equal to zero है, टी के स्थान पर जीरो नहीं पुट कर सकते, बाकी कुछ भी ले सकते हैं। तो 25 इंटू जो पावर माइनस के उसे नीचे भेज दो और माइनस वाली नीचे उसको ऊपर भेज दो, इधर आ जाएगा टी की पावर फोर, ये वाले नीचे आ गई, ये इधर की इधर पड़ा है और इस वाले को मैं ऊपर भेजता हूँ, पांच की घात तीन, और ये नीचे वाला टी की पावर माइनस एट ऊपर भेज दिया तो प्लस की पावर एट और नीचे दस पड़ा है तो दस का दस। अब देखो 25 इंटू फाइव की पावर थ्री होती है 125 इंटू टी की power eight upon T reach to power four into ten. देखो टी की पावर फोर से टी की पावर एट कैंसिल और पीछे बचा टी की पावर फोर, ये भी ऊपर। अब देखो फाइव टू ज़ा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब वन ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई कराओ तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व है और, और वन सिक्स, यानी सिक्स टू फाइव यानी छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, क्लियर। और इंटू टी की पावर फोर अपॉन टू, ये इसका करेक्ट आंसर है। ये चीज ध्यान करनी। अब देखो छोटी संख्याओं को घातांक का प्रयोग मानक रूप में लिखना। मैंने एक चीज बताई मानक रूप और सामान्य रूप क्या होता है, तो नेक्स्ट पेज पे जाते हैं अपन। संख्याओं को मानक रूप में लिखना। मानक रूप का मतलब है संख्या सामान्य रूप में ऑलरेडी दे रखी है, अब इसको आप मानक रूप में कैसे लिखोगे। मानक का मतलब होता है इंग्लिश में स्टैंडर्ड। क्या होता है? स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड का मतलब तड़क भड़क, यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, यानी उसको टेन की पावर के रूप में व्यक्त करना है। तो कोई एक क्वेश्चन ले लेता हूं जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन लिया या ये वाला ले लेता हूं, सेम ही है, पॉइंट का ही लेते हैं भाई, नॉर्मल क्वेश्चन का तो क्या ले, थोड़ा अलग है उसको ही ले।
वन टू थ्री फाइव जीरो है, कंटिन्यू फाइव जीरो है, थ्री फोर फाइव, क्लियर, और फिर है ट्वेंटी वन। अब देखो बिल्कुल जीरो माइंड करके आप प्रश्न को समझने का प्रयत्न, क्योंकि एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट मानक रूप और सामान्य रूप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बिल्कुल टकटकी लगा के आपको क्वेश्चन को समझने की कोशिश करनी है। देखो इधर सबसे पहले आपका काम है कि आपको दशमलव को हटा देना है, यानी दशमलव का नामो निशान खत्म कर देना है। वो कैसे होगा? वो इसके अपॉन में बटा डालो और दशमलव का मतलब हमेशा और हमेशा कितना होता है, एक होता है। फिर दशमलव के आगे जितने भी अंक होते हैं उनको काउंट करके हर में एक के आगे उतने शून्य लिख दिए जाते हैं। तो देखो one two three four five six और सेवन, ये तो आप ten reach to power seven लिख दो या फिर वन के आगे सेवन जीरो डाल दो, दोनों चीजें सेम है। इस वाली चीज को ध्यान से समझना। जैसे ये हमारा प्रश्न था, तो प्रश्न में सबसे पहले आपको दशमलव का नामो निशान खत्म करना है, फिर इस टाइप का प्रश्न बन जाएगा। यानी देखो ये पूरे पूरे आगे जीरो है। जैसे मैं कोई एग्जांपल बोल दूं आपको, ये वन लिखा है, अगर वन के आगे मैं एक जीरो कर दूं तो इसका मतलब दस हो जाता है, लेकिन अगर वन के पीछे दो तीन जीरो लगा दूं मैं तो भी ये वन ही रहेगा। ये चीज ध्यान करनी। आगे लगाने जीरो पर फर्क पड़ जाता है, लेकिन पीछे लगे जीरो पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब मेरे पास प्रॉपर सवाल है ट्वेंटी वन अपॉन टेन की पावर सेवन। अब एक चीज आप कवर करो, क्या अपन को हमेशा इस टाइप के प्रश्न में यही ध्यान रखना है कि शुरुआत के एक अंक के बाद, शुरुआत के एक अंक के बाद अपन को दशमलव लगाना है और बाकी इसी टाइप से लिख देते हैं। कैसे देखो ट्वेंटी वन है तो शुरुआत के एक अंक के बाद दशमलव लगाना, तो मैं आगे से तो दशमलव कभी लगा नहीं सकता, तो मैं पीछे वाले अंकों को देखकर दशमलव लगाऊंगा। तो देखो अगर मैं इसको टेन की पावर सिक्स, इसको टेन रीच टू पावर सेवन को ब्रेक करता हूं तो टेन की पावर सिक्स इंटू टेन की पावर वन के रूप में ब्रेक कर सकता हूं। वापिस यही बनता, आधार समान घातें जुड़ती हैं। अब देखो एक चीज, मैंने दस के रूप में क्यों ब्रेक किया, क्योंकि मुझे एक अंक के बाद ही पॉइंट लगाना, पीछे एक ही डिजिट है तो उसके बाद भी मुझे पॉइंट लगाना है। तो ट्वेंटी वन अपॉन टेन की पावर सिक्स और टेन की पावर वन का मतलब होता है टेन, और टेन का मतलब होता है नीचे अगर एक जीरो, कई बार हम ऐसा करते हैं ना टू अपॉन टेन होता है, नीचे एक शून्य है तो आगे एक अंक के बाद में पॉइंट लगा देते हैं। इस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो देखो ट्वेंटी वन अपॉन टेन की पावर सिक्स और ये टेन है तो एक अंक के बाद में डिजिट डाल दो, यानी हमारा उत्तर क्या हो जाएगा टू पॉइंट वन इंटू टेन की पावर सिक्स बट्टे में नहीं रहेगी, अब ऊपर जाएगी, यानी मानक रूप में थोड़ा नियम चेंज होता था। सर आपने तो कहा कि भाई माइनस के रूप में घात का कोई आंसर आता ही नहीं है, वो सामान्य प्रश्नों में होता है। जब मानक रूप और सामान्य रूप की बात आती है तो हम सबको अंश की फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, जैसा कि इस प्रश्न में विदित है।
Two point one into ten raise to power minus six. अगर ये भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो एक एग्जांपल और लेता हूं मैं आपके सामने। देखो इस चीज को ध्यान से देखो आप, सबसे पहले मैं इसे इरेज कर रहा हूं, फिर देखते हैं नया क्वेश्चन। यानी मानक को सामान्य में चेंज करना तो बहुत आसान है, लेकिन सामान्य को मानक में बदलना बहुत कठिन है। जैसे और ये दशमलव वाला ही लेता हूं मैं, ये देखो मन से ही ले लेता है, चले कोई एग्जांपल। जैसे अगर मैंने ले दिया 0.8, ये भी 0 डाल दूं अगर मैं, इधर ऐसे लिख दिया, ये कोई क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन किस फॉर्म में लिखा है? ये क्वेश्चन सामान्य फॉर्म में लिखा है। इसको चेंज किस में करना है? इसको चेंज मानक रूप में चेंज करना है, स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करना है। जब मानक को नहीं, सामान्य को स्टैंडर्ड में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, दशमलव का नामो निशान मिटाते हैं, फिर 10 की घात को चाहे हर में है उसे भी क्या भेज देते हैं, ऊपर भेज देते हैं। तो सबसे पहले इसको दशमलव को हटाओ, zero zero three eight seven directly काम करो, दशमलव हटा दिया, इसका मतलब होता है 1। और फिर आगे कितने डिजिट है, 5 डिजिट है, तो ten raise to power five डाल दो। और पर्सन को आगे देखो, अब हमारे पास बचा है three eight seven upon ten raise to power five. अब चीज ध्यान से देखो, अपन को एक काम करना है कि शुरुआत के अंक के बाद दशमलव डालना है। तो शुरुआत के अंक, एक अंक के बाद दशमलव कैसे डालेंगे, पीछे वाले अंकों को देखकर। पीछे वाले अंक कितने हैं, 1 2, यानी अगर मैं हर में 10 की पावर 2 करता हूं तो अपन का क्या आएगा, पीछे वाले 2 डिजिट के बाद में दशमलव आएगा। देखो कैसे, 387 अपॉन 10 की पावर 3 और 10 की पावर 2, इस टाइप से मैं ब्रेक करूंगा तब आंसर आएगा। 387 अपॉन 10 की पावर 3 तो नीचे ही है, और 10 की पावर 2 का मतलब 100, 100 में दो शून्य होते हैं, तो दो डिजिट के बाद में अपन क्या कर जाते हैं, दशमलव लगाते हैं, और फाइनल आंसर हो जाता है 3.87 into ten raise to power minus three. ये हमारा एकदम एक्यूरेट उत्तर है। और देखो, और देखो इसे रब कर दो, इस चीज को प्रॉपर रब करो। अब इससे संबंधित कुछ प्रश्न लेते हैं अपन, नेक्स्ट एक्सरसाइज पे चलते हैं। ये देखो, ये बहुत सारे सवाल हैं, मानक रूप के भी है और सामान्य रूप के भी है, मानक रूप के भी है और सामान्य रूप के भी है। ये मानक रूप में व्यक्त करना है सबको, देखो अगर मानक में व्यक्त करना है, सामान्य में दे रखा होगा, कोई ये क्वेश्चन लेते हैं, अलग सा लेते हैं ताकि हमारा लेवल बना हुआ, दो क्वेश्चन किए अभी हमने, एक और कर लेंगे तो हमारा लेवल एक अच्छा बन जाएगा।
चलो ये वाला लेते हैं भाई, या नॉर्मल ले लेता हूँ। इस बार क्या ले लेता हूँ, कोई बिल्कुल पॉइंट वाला नहीं, जैसे थ्री वन एट सिक्स और फिर आगे है थ्री और सिक्स और सेवन, थ्री सिक्स और सेवन जीरो है, कितने हैं one two three four five six और सेवन। अब नॉर्मल क्वेश्चन को आप मानक रूप में कैसे चेंज करोगे, तो सबसे पहले आपका काम है कि एक डिजिट के बाद में अपन को क्या लगाना है, पॉइंट लगाना। वन डिजिट के बाद में पॉइंट लगाना है, शुरुआत के वन का। अगर इसमें पॉइंट कैसे लगाएंगे, तो आप एक काम करो, थ्री, देखो लिखने का तरीका देखो आप मेरा, थ्री के बाद में डायरेक्ट पॉइंट डाल दो, थ्री के बाद में डायरेक्ट पॉइंट डाल दो, फिर अगले वाले अंकों को लिखते रहो, जहां तक एक से लेकर नौ तक के अंक है उनको ही लिखना, जीरो को आगे सम्मिलित नहीं। कई बार ऐसा होता है ना, जैसे वन पॉइंट फाइव जीरो, तो आंसर अपन क्या लिखते हैं, वन पॉइंट फाइव ही लिखते हैं, वन पॉइंट फाइव पैसे, इसका मतलब भी वन पॉइंट फाइव जीरो होता है। अपनी सुविधा अनुसार अपन जीरो आगे डालते रहते हैं। अब देखो three point one eight six into, अब काउंटिंग में सब चीजों को काउंट करना पड़ेगा, one two three four five, three four five six seven eight nine और टेन, यानी टेन की पावर टेन। ये चीज देखो, ये चीज समझ में आई या नहीं आई, एक बार फिर रिपीट करता हूं। संख्या दे रखी है, अपन को डायरेक्ट पॉइंट डालना है, तो शुरुआत के प्रथम अंक के बाद पॉइंट डाल दो, फिर बाकी वाले अंकों को लिखते रहो, जीरो का उल्लेख बिल्कुल भी मत करो। फिर क्या करना, पॉइंट के आगे जितने भी डिजिट है उनको काउंट करो और उसको टेन की पावर में डाल दो। अब कई लोग बोलेंगे भाई साहब सही है या गलत है, तो अपन क्या करेंगे, इनको बिल्कुल वापस चेक करेंगे क्या इस ये जैसे इसमें दो सवाल फिक्स हो जाएंगे, ये मानक रूप है और इसको सामान्य रूप में कैसे चेंज करेंगे। सामान्य को तो मानक में चेंज कर सकते हैं, लेकिन मानक को सामान्य में कैसे चेंज करेंगे वो चीज मैं बता देता हूं आपको इस साथ में। तो three point one eight six into ten की पावर टेन ऊपर ही रहने दो। अब देखो दशमलव हटाओ, दशमलव का मतलब वन होता है, और आगे कितने डिजिट है तीन, तो तीन जीरो लगा दो और फिर आगे लिख दो three one eight six into ten की पावर टेन अपॉन नीचे टेन की पावर थ्री है, टेन की पावर थ्री टेन की पावर टेन से कैंसिल हो जाएगी और ऊपर बचेगा टेन की पावर सेवन, यानी three one eight six, three one eight six और टेन की पावर सेवन का मतलब होता है आगे सात जीरो, एक दो तीन चार पांच छह सात। देखो वापिस वही क्वेश्चन आया या नहीं आया, वही क्वेश्चन आएगा। तो इसमें उल्टा करना बस, सामान्य को मानक में, मानक को सामान्य में चेंज करना। एग्जाम्पल के अंतर्गत हमने करा कि भाई सामान्य को मानक में कैसे चेंज करते हैं। एक क्वेश्चन और ले रहा हूं माइनस वाला, कैसे लेता हूं, माइनस वाला लेता हूं। पहले इस चीज को अपन रब कर देते हैं।
फिर ये प्रस्तावनी समाप्त हो जाएगी। कल से हम एक बीजीय व्यंजक नामक चैप्टर स्टार्ट करेंगे, जिसमें जोड़, घटाव, बाकी, गुणा और नॉर्मल तरीके के भाग आपको सिखाएंगे, जो आपको गुणनखंड की प्रस्तावना पढ़ने में बहुत ही मदद करेगा। देखो ये वाला क्वेश्चन देखते हैं भाई, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट। बाकी सारे क्वेश्चन दे रखे हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि सारे क्वेश्चन संभव नहीं है ब्लैक बोर्ड पे, टाइम का इश्यू रहता थोड़ा। थ्री इंटू टेन की पावर माइनस एट का मतलब होता है कि अपॉन में आप इस चीज को रब कर देते हैं, यानी अपॉन में आप क्या कर दो, थ्री अपॉन टेन की पावर एट, क्लियर। थ्री बटा टेन की पावर एट का मतलब होता है एट जीरो फोर और फोर जीरो और डाल दो। अब क्या करेंगे कि नीचे जितने जीरो हैं, कक्षा पांच में ऐसी चीजें हम पढ़ते हैं कि अगर नीचे जितने जीरो हैं उन्हीं जीरो को देखकर ऊपर हम दशमलव लगाते हैं। कैसे देखो, नीचे जीरो है आठ, तो ऊपर आठ डिजिट, एट डिजिट के बाद अपन क्या करेंगे, दशमलव लगाएंगे। एक तो ये है एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। अब दशमलव डाल देंगे और ये जीरो इसको शो करने के लिए, सजावटी के लिए लिखते हैं। ये वाला हमारा होगा सामान्य रूप, ये है मानक स्टैंडर्ड और ये है हमारी नॉर्मल फॉर्म, यानी सामान्य, यानी सामान्य रूप। क्लियर। अब कुछ लैंग्वेज के क्वेश्चन है, फटाफट देख लेते हैं। एक माइक्रोन एक बटे इस टाइप से कुछ शून्य दे रखे है, मीटर के बराबर होता है, तो करना कुछ नहीं है, जैसे वन अपॉन ऐसा दे दिया क्वेश्चन, सिर्फ बैकअवे वाले पर्सन है, डरने वाले। एक दो तीन चार पांच छह जीरो दे रखे, साइज छह जीरो है, तो दस की घात छह लिख दो और ऊपर ले जाओ ten raise to power minus six, इसका फाइनल उत्तर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, ten raise to power minus six और आगे मीटर यूनिट दे रखी है तो मीटर लिख दो। सेम की सेम चीज ये है, चेंज किस में करना है, मानक रूप में चेंज करना। मानक रूप का मतलब दस की घात के रूप में लिखना, बस एक ही चीज ध्यान रखो। सेम यही है, सेम यही है, सेम यही है। अब एक लास्ट क्वेश्चन है, कई बार क्या करते हैं एग्जाम के अंतर्गत सीधा का सीधा उठा के या बुक से उठा के क्वेश्चन हमारे पेपर में प्रिंट कर देते हैं और ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं। कैसे करेंगे देखो, इस पूरी चीज को हम इरेज करते हैं पहले। देखो लास्ट वाले क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ने की कोशिश करो, दो बार पढ़ो, एक बार समझ में नहीं आता है तो दो बार पढ़ो, रीड करो।
देखो एक ढेर में, ध्यान से पढ़ो, एक ढेर में पांच किताबें हैं जिनमें से प्रत्येक की मोटाई 20 मिलीमीटर है। एम एम का मतलब होता है मिलीमीटर। पांच किताबें जिनमें से प्रत्येक की मोटाई 20 मिलीमीटर है तथा पांच कागज की सीटें, यानी सिंपल पेपर होता है ना, प्रिंट कराते हैं फॉर्म, वो वाला पेपर। पांच कागज की सीटें जिसमें प्रत्येक की मोटाई 0.016 मिलीमीटर है। इस ढेर की कुल मोटाई कितनी? कुल मोटाई का मतलब दोनों चीजों का उल्लेख कर रहा है। सबसे पहले ऊपर वाले दो, एक प्रश्न में दो प्रश्न सम्मिलित हैं। देखो ऊपर वाले टोटल बुक्स कितनी है? पांच बुक्स है। कितनी बुक्स है? बुक कितनी है? पांच है। और एक बुक की मोटाई कितनी है? एक बुक की मोटाई है 20 मिलीमीटर। तो पांच बुकों की मोटाई कैसे होगी? ना ना गुणा करना बिल्कुल सीधी सी बात है। हम एक एक दिन पढ़ते थे भाई, एक पेन का मूल्य पांच रुपए है तो पांच पेनों का मूल्य क्या होगा? डायरेक्ट सीधी सी बात है पच्चीस रुपए होंगे भाई। तो इसमें गुणा कर लो, बुक्स, बुक्स की मोटाई कितनी होगी? हंड्रेड मिलीमीटर। अब देखो, अब पेपर की बात कर रहा है, सीट की बात कर रहा है। एस फॉर सीट, सीट कितनी है? तो सीट भी पांच है, सीट भी पांच है और ईच सीट की मोटाई कितनी है? प्रत्येक सीट की मोटाई है one zero point zero one six. गुणा कर दो आपस में, S is equal to seat और अस्सी, फिर देखो जीरो एट। क्लियर? डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई करा सकते हो, वैसे ऐसे भी कर सकते हो आप। देखो मैंने सोलह को पांच से डायरेक्ट गुणा कर लिया। कुछ चीजें ऐसी होती है जो आपको डायरेक्टली आनी चाहिए। जैसे देखो मैं सिंपल सिखाता हूँ, कई बार होता क्या है, जैसे दे दिया zero point zero one into fifty four. अब हमें तकलीफ आ जाती है गुणा कैसे किया जाता है। ऐसी चीजों का गुणा बिल्कुल सिंपल है। आप 0.01 में कुछ भी मत देखो, एक वन को देख लो, दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। 54 को 1 से मल्टीप्लाई करा दो तो 54 ही आएगा। अब देखो डिजिट कितने बाद में, अंक कितने, पॉइंट कितने बाद में, वन और टू डिजिट के बाद में, इधर तो है नहीं, तो टू, वन और टू के बाद में दशमलव लगा दो, इसका आंसर आएगा 0.54। इधर भी यही करना, मैंने सोलह को पांच से डायरेक्ट गुणा कर दिया, फिर थ्री डिजिट के बाद दशमलव है तो मैंने वन टू और थ्री करके दशमलव डाल दिया। अब देखो ये भी मिलीमीटर है। अब हमें पूछ रहा है कुल मोटाई। कई बार अपन क्या करते हैं जल्दीबाजी में एक ये वाला ऑप्शन रहता है एबीसीडी में से, और पहला सल करके डायरेक्ट उसको टिक कर देते हैं। तो क्या करना आपको, दोनों को प्लस करना। कुल मोटाई का मतलब होता है कुल का मतलब दोनों का योग। अब दोनों को प्लस आप कर लो हंड्रेड। अब कई लोगों को तो प्लस करना भी नहीं आता है, दशमलव के प्लस करना भी सीखना आना। देखो इधर हंड्रेड, ध्यान से देखो, इधर है पॉइंट तो इधर हम पॉइंट करके इधर पॉइंट के आगे तीन डिजिट है तो हंड्रेड के आगे हम तीन जीरो डाल दे, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर देखो पॉइंट के नीचे पॉइंट डाल दो और फिर जीरो एट जीरो कर दो, इधर कुछ भी नहीं है तो पूरी सजावट करके सबको जीरो दे दो और अब पूरे मैटर को प्लस कर दो, zero eight zero point zero one zero और वन, यानी hundred point eight zero eight zero millimetre अब उस पूरे ढेर की और पेपरों की मोटाई होगी। यही सवाल थे पूरी पीडीएफ में। अब ये घात और घातांक चैप्टर आज प्रॉपरली वे से समाप्त हो चुका है। अगर भी आपके ऐसे कुछ डाउटफुल क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पिन कर दें, हम लोग अलग से एक वीडियो लेके आके उन सभी के सॉल्यूशन एक साथ करवा देंगे। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताते रहें। और छोटी-छोटी चीज़ों को समझने का एक बहुत ही ये अच्छा प्लेटफॉर्म है। जय हिंद, जय भारत।